शतरपुर में कांगरेज जिला देच ने भाजपा बाजपा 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 के रहते नहीं हो सकते निश्पक्ष बड़ा मलहरा उप्चनाओ कहा जिला प्रशासन पुलिस प्रशासन एस्डी ओपी तैसिलदार एस्डीम आराई पटवारी रोजगार सहायक कर रहे भाजपा के एजएंट के रूप में काम पूर मैं भी चुनाओ आयोग से कीती शिकायत बीजेपी उप्चनाओं में हार के डर से जबरन अनावश्यक रूप से बना रही कांग्रेस पर दवाब और दी जा रही धमकियां जनादार घटता नजर आया तो जो घटना करम चरन सिंग आदो जी के साथ हुआ ये अचानक सारे घटना करम कैसे हो जाते हैं कल की ही घटना है परसों चरन सिंग यादो जी कम आदनी कमनाद जी के मंचपर कॉंग्रेस में आते हैं कल हम लोग की कारिकरताओं की बैटक में चरन सिंग जी सामिल थे हम लोग बापस लौट रहे थे सबसे पहले तो मैं ये देखूंगे तो आपको अधान बता रहा हूँ मुझे भगवात आने के सामने रोका गया और ये कहा गया कि SDOP का पॉइंट है आपको यहां रोकने के लिए कहा गया अरे भाई विदायक की हैसियस से पर्मीशन है मुझे मेरे पास में चुनाओ का समय चल ला है कॉंग्रेस का विदायक हूँ और मैं छेतर में भ्रमन कर रह हूँ आपकी जो प्रिक्रिया जाच की प्रिक्रिया है आपको गाड़ी देखनी है जाच करनी है आप वो कर दीजिये लेकिन वहां मुझे रोका गया इसके बाद वहां दूसरी तरफ भगवात आने में मुझे रोका गया वारात आने की वहां पर चलन सिंग को रोका गया औ और चरन सिंग के उपर जबन जिस्ती रात को ही भगवा थाने में प्रक्राणदंस कर दिया किया और 24 गंटे भी नहीं हो पाए सुबह सुबह उसके उपर विचारे के उपर चरन सिंग यारों के उपर 10,000 रुपे का एनाम भुषित कर दिया ये कौन सी प्रक्रिया है और ये कौन सा तरीका है पानूल भी अपनी सारी चीज़ों पर कारवाही करता है उसके बाद कोई प्रक्रिया होती है ये यादाव समाज का जो हमारे छेतर में बड़ा मालेरा छेतर में अफमान किया जा रहा है यादाव समाज के साथ में जो यह सब चल रहा है यह उचित नहीं है और चलंसिंग यादो को निश्चित रूप से नियाए मिलेगा भाजापा ने बूडबेंग के चक्कर में किया है क्या है चलंसिंग यादावर अब आपका अगला स्काइट करेंगे कि हमने आपसे यह सामने करन हो रहा है इसी के कारण आप नहीं हटाते हैं अपर निश्चित तोर से इसना प्रावावित करेंगे का अगलकर साफ का अब लगों का सब्सक्राव नहीं है नहीं है की लागता है वाज पर मैंडेर्टी है का अगले समाने करेंगे कि भुले रूप से सिकाइट पत्त्र में लिखा है आप जाकर प्रस काउपियों कि दे रहेंगे कि एस पी सचिन सर्मा देवं सीवेन सिंग के रहते हुई यहां पर निस्पच का पूर्वक यह चुनाव संपन पूरी सकते हैं इसकी आप लोगों को एक जानकारी होगी खल जो गड़ना गड़ी है शरण सिंग के साथ यह बढ़ना का कारण यह था कि 28 तारिक को पूर्वने हमारी पार्टी कमणलाजी के सामने जाए दूसरा गड़ना क्रम हम लोग यहां पर लीड कर रहे हैं इस चुनाव को तरह तरह की कि दंगिया मिल रही है और हमारे मानी चेत्री विदायक वालिव चेकर में दिजी हैं उनको भी अनावस्यक रूप से परिशान किया जा रहा है हम लोग यह सब सहने वालों में से नहीं हैं हम इसका पुर जोर गिरूद करें में इलेक्शन कमिशन से अपने प्रदेश अध् पूर्ब में हमने आज तो आप समझिया जो प्थाय सुंतिस तारिक होई हमने 20 दिन पहले उनको आग्राइब करा था इलेक्शन कमिशन को 20 दिन पहले हमने कहा था कि इनके रहते हुए यहां पर निस्पक्सता कुम बद्दान नहीं हो सकता है चुनाव नहीं हो सकता है पूरे उनके जितने भी पुलिस नदिकार ही हैं चाहिए वो स्डियोपी हो टी आई हो सिपाई हो पूरी तरीके से बारती जन्ता पारटी के एजेंट बन के काम कर रहे हैं चाहिए वो पटवाली हो आराई हो जो भी है तो आपको इनकी सिकायत की गई थी और हम पुन है जो घटना करना घटी ऐसके उपर फर्जी मुकद में इधर लाख दिए तुरंत तुसको दसजार का इनाम भोसित कर दिया गया यह तो अपराद ही हैं इस्टी सीटर अपरादि हैं उनको सब्यक्षन दिया जाता है वह एक अगले व्यक्तिक वह इसलिए प्रताड नहीं प्रशाइब करें तो प्रशाइब करें तो यह नहीं हो सकते हैं यह नहीं हुए और यदि इसको नहीं अठाएगे तो आप देखें बदान भी प्रभावित करेंगे